जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब? दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी भक्तों को बताने वाली हूँ 26 तारीख को माता काली के मंदिर में बस ये तीन चीज़ चढ़ा देना। जब माता को बुलाओगे, माता दौड़ी दौड़ी आपके पास आएगी। जब जब आप पुकारेंगे तब तब आएगी माता काली आपके पास। और अन्य देवी के अगर आप भक्त हैं तो आप भी इस कार्य को कर सकते हैं अपने देवी के मंदिर में जाके। मतलब जो तीन चीज़ चढ़ानी है आपको मंदिर में जाके, वो माता काली की प्रिय चीज़ है। और आप मान लो अन्य देवी के भक्त हैं, आप अन्य देवियों को अपने घर में पूजते हैं, तो उन देवी के मंदिर में जाकर आप उनको ये तीन उनकी प्रिय चीज़ ज़रूर चढ़ा दें। 26 तारीख को ये कार्य आपको करना है। और मैं बता दूं, जब जब आप माता को बुलाएंगे तब तब माता आपके पास आएगी, दौड़ी दौड़ी आएगी, कहीं से कोई भी रुकावट जीवन में नहीं होएगी। अगर आप अपने घर को, परिवार को ठीक ठाक रखना चाहते हैं तो ये वाला कार्य ज़रूर कर लेना, क्योंकि कभी कोई ऐसी बात हो जाती है जो आपको अपने देवी देवता माँ काली से कुछ पूछना पड़ जाए, तो आप इसी तरीके से माता से पूछ सकते हैं। जब ये कार्य करेंगे तो माँ भगवती काली आपको एक शक्ति खुद प्रदान कराएगी, अपनी शक्ति के अंश, जिससे कि जब जब आप माता को पुकारेंगे तब तब माता आपके पास दौड़ी दौड़ी आएगी और आपकी प्रॉब्लम के सभी जितनी भी दिक्कत है उनके सलूशन आपको खुद बताकर जाएगी। तो चलिए दोस्तों, मैं आप सभी भक्तों को पूरी जानकारी के साथ इस वीडियो में बताने वाली हूँ। लेकिन बताने से पहले आप सभी भक्तों से मैं एक रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, अगर आप Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल पर नए आए हो तो चैनल को जल्दी से subscribe to like share comment ज़रूर कर लेना, क्योंकि यहाँ पर आप लोगों को ऐसी ऐसी जानकारी आगे आगे मिलने वाली है जो आज तक आपको कहीं भी और किसी भी चैनल पर नहीं मिली होगी। तो भाई जितने भी काली माता के भक्त हैं या दुर्गा माता के भक्त हैं या अन्य देवियों के भक्त हैं, तो ये जो वीडियो है ये सिर्फ देवियों की ही है और ये जो कार्य है ये सिर्फ देवी को बुलाने के लिए ही करा जाता है। अब जैसे मान लो हम माता काली को बुलाएंगे तो हम माता काली को बुलाने के लिए ये कार्य करेंगे, माँ काली के मंदिर में जाके ये तीन चीज़ चढ़ाएंगे, वो भी 26 तारीख को, ठीक है। तो आपको करना क्या है ये मैं आपको बता देती हूँ, लेकिन सबसे पहले मैं आपको बता दूँ, आज आप सभी को पता है दुर्गा नवमी है और मेरी तरफ से आप सभी भक्तों को दुर्गा नवमी की ढेर सारी शुभकामनाएं। माँ भगवती माँ काली दुर्गा आप सभी का कल्याण करे, खुश रहें आप और खुश रहे आपका परिवार। तो ये तीन चीज़ आपको माता काली के मंदिर में जाकर चढ़ानी है, वो भी 26 तारीख को। तो पहली चीज़ मैं आपको बता दूं जो आपको माता काली को मंदिर में जाके चढ़ानी है, ठीक है। अगर आप माता काली को बुलाना चाहते हैं तो ये कार्य आपको ज़रूर करना होगा।
एक आपको माता काली के लिए साड़ी लेनी है लाल कलर की, ठीक है। चाहे आप सस्ती लो या महंगी वाली लो, वो आपकी श्रद्धा है, उसमें हम नहीं कुछ कह सकते। एक साड़ी आपको माता के लिए लेनी है, ठीक है। और माता का श्रृंगार ले लेना है आपको, सात श्रृंगार ले लेने हैं। अगर आप सोलह श्रृंगार नहीं चढ़ा सकते तो सात ले लें, कोई जैसे नखून पालिश, बिंदी और लिपस्टिक, ये सब चीज़ें आप ले लें ओरिजिनल। ये दो चीज़ हो गई। तीसरी चीज़, आप माता काली को मीठे में कुछ भोग लेकर जाएं, अपने घर से बना के लेके जाएं या तो फिर बाहर से दुकान से पांच तरह की मिठाई ले लें या सात तरह की मिठाई ले लें या फिर बूंदी के लड्डू ले लें, ठीक है। ये तीन चीज़ है जो माता को सबसे ज़्यादा प्रिय है। यदि कोई भी व्यक्ति जब भगत बनता है, ठीक है, जब उसके ऊपर सवारियों को बुलाया जाता है तो उससे पहले वो यही सेवा करता है जो मैं आपको इस वीडियो में बता रही हूँ। यानी कि ये जो चीज़ है ये तो मैं आपको बता रही हूँ कि आपको छब्बीस तारीख को चढ़ानी है मंदिर में जाके, ठीक है। लेकिन जो भगत बनते हैं वो तो माता को हर शनिवार को ये चीज़ चढ़ा कर आते हैं ताकि माता की सवारी उनके ऊपर जल्दी आ जाए। और उनके ऊपर आ भी जाती है जल्दी, जब उनका गुरु उनको बुलाता है उनके ऊपर माता को, तो माता दौड़ी दौड़ी आती है। और जब जब वो सदैव माता को पुकारते हैं तब तब माता उनके ऊपर आती है, बाकी बिना बुलाए माता नहीं आती है। तो बस आपको कुछ भी करने की कोई ज़रूरत नहीं है। छब्बीस तारीख को आपको ये कार्य करना है। आपके आसपास कोई भी माता काली का मंदिर है उसी मंदिर में जाकर कर दें। ज़रूरी नहीं है कि सिद्धपीठ स्थान होगा तो वहीं करना होगा, ऐसा कुछ नहीं है। आपके आसपास नॉर्मल मंदिर है या सिद्धपीठ स्थान है, जैसे भी कैसा मंदिर है, आपको जाना है, मंदिर में ही जाना है, घर पे नहीं करना है। और वहाँ जाकर आपको सबसे पहले माँ भगवती के दर्शन करके वहाँ के जो पंडित होते हैं उन पंडित को अपना सामान सारा दे दें। और हाँ, एक बात मैं और बता दूँ, जब आप ये सामान देंगे तो उससे पहले, जब मतलब मंदिर जाएंगे तो उससे पहले आप अपने घर में इस सारे सामान को एक थैले में करके अपने ऊपर से सात बार उतार लेना और माता काली से बोलना है, माता काली ये मैं आपकी भेंट जो है छोटी सी लेके जा रहा हूँ आपके मंदिर में, आप इसे स्वीकार कीजिए और मेरी गलतियों को क्षमा कीजिए और मैया मुझे अपनी शक्ति प्रदान कीजिए। मेरे को जब जब मैं आपको बुलाऊँ तब तब आप मेरे पास आएँ और दौड़ी दौड़ी आएँ। पूरे भक्तों को छोड़ के सबसे पहले आप मेरे पास आए, ऐसा आपको बोलना है। इससे क्या होगा कि जब मान लो जैसे करोड़ों भक्त बैठे हैं या हज़ार भक्त बैठे हैं, तो जब आप माता को पुकारेंगे तो माता सबसे पहले आपके पास उठकर आएगी, अगर आप सच्चे होंगे तो। तो बस इसी तरीके से आपको ये कार्य करना है और छब्बीस तारीख को करना है। माँ काली के किसी भी मंदिर में जाके आप ये तीन चीज़ें ज़रूर चढ़ा देना। तो चलिए दोस्तों, हम मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय माता काली, हर हर महादेव। माता काली, बाबा भोलेनाथ आप सभी की सारी मनोकामनाएं पूरी करें। जय माँ काली, ओम नमः शिवाय।